आज चर्चा करने वाले हैं मेहत्वपुणु दिवस के बारे में जो की अक्सर पूछे जाते हैं एक्जाम में, वो कभ मनाई जाते हैं, जादा नहीं करेंगे, थोड़े ही करेंगे क्योंकि थोड़ा बूंद बूंद करके ही घड़ा बरता है। है तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं 22 मार्च से कब से 22 मार्च कि अब 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो विश्व जल दिवस कौन सा दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है तो 22 अपरेल को क्या मनाया जाता है तो 22 अपरेल को प्रत्रवी दिवस मनाया जाता है रत्वी दीवस मनाया जाता है अच्छा जी तो बाइस मही को क्या मनाया जाता है तो जयाव विविद्धा दीवस 22 मार्च विश्व जल दीवस 22 अपरेल प्रत्वी दीवस 22 मही जयाव विविद्धा दीवस अब आते हैं पाथ जून पाथ जून को कौन सा दीवस मनाया जाता है विश्व परियावर्ण दीवस 21 जून को क्या बनाया जाता है तो 21 जून को क्या मनाया जाता है विश्व योगा दीवस कौन सा दीवस विश्व योगा दीवस इस सोला सितंबर को क्या बनाया जाता है कि शोला सितंबर को क्या बनाया जाता है मैं विश्व ओजोन दिवस वो जोन दिवस ठीक है 22 मार्च को विश्व जवल दिवस 22 अप्रेल को प्रत्वी दिवस 22 मई को क्या मना आजाता है जय विविट्टा दिवस और पांच जोन को क्या मना आजाता है विश्व परियावर दिवस 21 जोन को क्या मना आजाता है विश्व योग दिवस योगा दिवस 16 सितंबर को क्या मना आजाता है विश्व ओजोन दिवस अब यहीं साथ में जोड़ते हैं 22 मार्च के बाद आता है 23 मार्च 13 मार्च को क्या मनाया जाता है सही दीवस कूंसा दीवस सही 23 मार्च के बाद 24 मार्च 24 मार्च को क्या मनाया जाता है टीवी दिनस अब यहां पर हमने 22 अप्रेल कर लिया तो 22 अप्रेल से पहले देखे साथ अप्रेल ठीक है साथ अप्रेल साथ अप्रेल को कुल सा दिवस कोना जाता है तो विश्व स्वास्त दिवस कौन सा दिवस विश्व स्वास्त दिवस 24 अप्रेल 24 अप्रेल को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो पंचायत दिवस इसके लावा और याद कर लेते हैं सितंबर दिसंबर याद कर लेते हैं एक दिसंबर को को एक दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो एक दिसंबर को दिवस मनाया जाता है कौन सा एड्स कौन सा दिवस मनाया जाता है तो यह कुछी महत्पूर में ने बताये हैं 22 मार्च 22 अप्रेल 22 मही 5 जून 21 जून 16 सितंबर 1 दिसंबर 23 मार्च 24 मार्च साथ अप्रेल और 24 अप्रेल को कौन सा दिवस मनाया जाता है इससे आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी महत्पूर दिवस इसी तरीके से बताऊंगा और थोड़े-थोड़े करके याद करेंगे तो सभी याद हो जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से